अभी कुछ समय पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी फेशन नाइट मेट गाला 2014 का इवेंट हुआ था और उसके बाद अब सबकी नजरे कैंस फिल्म फेस्टिवल 24 पर टिकी हुई है जो की शुरू हो चुका है इस डेट कारपेट पर दुनिया भर के स्टार हर साल नजर आते ह है हर साल यह फेस्टिवल मई में शुरू होता है और करीब 11 दिनों तक चलता है चलिए आपको बताते हैं कैंस फिल्म फेस्टिवल के बारे में कि इसमें क्या-क्या होता है और यह कब श्टार्ट हुआता कब शुरू हुआता नवश्कार मैं होनो चर्मा और आप सभी में शुरू हुआ था इस इवेंट के लिए लोग अक्सर रहते हैं कि कैंस फिल्म फेस्टिवल में आखिरकार होता क्या है कुछ लोग इसके बारे में सही जानकारी जानते हैं और कुछ लोग अभी भी इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता देंगी कैंस इवें और एक्टर शामिल होते हैं और एक्टर अपनी फिल्म और फैशन को लेकर रिप्रेजेंट करते हैं कुछ लोग शो करते हैं और इसके साथ ही फिल्मों की स्क्रीनिंग भी की जाती है इस फिल्म फेस्ट फिल्म को पाम डियूर आवार्ड दिया जाता है 1905 में फिल्म कमेटी ने पाम डियूर आवार्ड लॉंच किया था लेकिन 1964 में इसे ग्रैंड पिक्स ने रिप्लेस कर दिया था मगर फिर से 1975 से ही इसको पाम डियूर आवार्ड में द्वारा से दिया जाने लगा है और इस अवार्ड को बनाने के लिए 18 कैरेट गोल्ड और एंब्रोइड का टा सौध देशों के 4000 से भी जादा पत्रकार और 2000 से जादा मीडिय आउटलेट शामिल होते हैं अगर इसके टिकेट की बात की जाए कि इसमें यहां पर जाने के लिए क्या टिकेट प्राइस होता है तो यह टिकेट प्राइस स्टार्ट होता है पांच लाग से 25 लाग रुपे के बीच में स्टार्ट होता है और बाकि फिल्म की स्क्रिणिंग के ऊपर भी थोड़ा बहु इसके अलावा कई influencer और digital creators भी आपको यहां पर देखने को मिल सकते हैं आपको यह जानकारी और वीडियो कैसी लगी हमें हमारे comment box में बताएगे और बागी तबाम बड़ी खबर होगे लिए आप सब भी बने राइटीव नहीं पहत वाच के साथ